जेहिन नमस्कार सेनिक समाचार इंडिया में आप सभी का एक बार फेस्वागत है सातियों आज हम एक सबसे बड़ी पे और पेंशन एनोमली के बारे में बात करेंगे और ये एनोमली जुड़ी हुई है किस परकार पांचवें चटे और सातवें वेतन आयोग में जो खरगोस और कच्वे की चाल में जो कच्वा धीरे धीरे चल रहा था वो खरगोस से भी आगे निकल गया हमने जो एक्चोल कहानी सुनी है कि Slow and Steady wins the race और वो ही कहानी इस मामले में भी साबित हो चुकिये पता भी नहीं चलने दिया कि कब Honorary Captain और Lieutenant जिनकी Pay और Pension Regular Commissioned Major Captain और Lieutenant से ज़्यादा होती थी आज उन Honorary Captain और Lieutenant की Pay और Pension कम हो चुकी है जी हां हम बात करेंगे Pay और Pension वी संगती के बारे में इस वीडियो में Anomaly Oblique Desperity in Pay Oblique Pension between Honorary Captain Oblique Lieutenant and Regular Commissioned Lieutenant Captain Oblique Major सबसे पहले हम पांच वे Pay Commission के पहले का प्रिरू देखते हैं कि उस समय Honorary Captain और Lieutenant की जो Pay होती थी और उजो Pension मिलती थी उसके अंदर क्या प्रावदान था सबसे पहले Honorary Captain and Lieutenant were treated as a special and separate cadder यानि जो Honorary Captain और Lieutenant को एक विशेस और अलग cadder के रूप में माना जाता था पांच वे Pay Commission से पहले Second, Pay Scale of Honorary Captain and Lieutenant were kept high as compared to the directly commissioned Lieutenant and Captain यानि जो सीधे Commission प्रावद लेपनेट और Captain की तुलना में Honorary Captain और लेपनेट का वेतनमान उच रखा गया था कब? पांच वे Pay Commission से पहले तीसरी बात तिल थर्ड सेंटरल Pay Commission दा Pay of Honorary Captain वाज रूपीज फिप्टी मोर देन दा मेजर जो की 3.7% मेजर से एक Honorary Captain की जो Pay है वो ज्यादा थी कब? तीसरे Pay Commission में तीसरे वेतन आयोग तक Honorary Captain का वेतन मेजर से 50 रूपे पर मैने यानि 3.7% ज्यादा था और आखिरी बात इन 4.CPC Pay of Honorary Captain वाज kept equivalent to Regular Oblig Commissioned मेजर यानि 4.Central Pay Commission में Honorary Captain के वेतन को नियमत Oblig Commission मेजर के बराबर कर दिया गया था यानि जब खरगोस और कच्छुए की कानी जो आप देखोगे तो खरगोस इतना तेज भागता है कि बीच में आराम करने के लिए रुक जाता है कच्छुवा अपने दीरे-दीरे चाल से चलता रहता है और एक समय ऐसा आता है कि खरगोस सो रहा होता है और कच्छुवा पास में से निकल रहा होता है उस समय दोनों बराबर आच चुके होते हैं और खरगोस कच्छोए की तरब देखता है कि हाँ कच्छोँ आराम कर रहा है मैं अपनी चाल पे चलता रहता हूँ इसी परकार यहाँ पे हम बात करेंगे जो उनरीक लेठ्णेट और केप्टन है इनकी पैंसन और पेमेंट चोटे पे कमिसं तक ज़ादा थी यानि तीसरे पे कमिसं तक इनकी पे और पैंसन ज़ादा थी लेकिन चोत्य पे कमिस्न आते ही इनकी पे और पेंसन को बराबर कर दिया यही बात चोत्य पॉइंट में कही गई है कि चोत्य सेंट्रल पे Grad में माननिय कैप्टन के वेतन को नियमत अबलिक कमिस्ट मेजर के बराबर रखा गया जबकि वही तीसरे pay commission में honorary captain की जो pay है वो major से 50 रुपे पर मंथ ज़दा थी तो ये तो बात रही जो पांचवे pay commission से पहले क्या हुआ था अब हम बात करेंगे कि पांचवे pay commission में क्या हुआ और पांचवे pay commission के बाद क्या हुआ सबसे पहले बात करें तो pay scale of commissioned major and captain was increased but pay scale of honorary captain and lieutenant didn't increased यानि commission प्राप्त major और captain के वेतनमान में पांचवे pay commission में वर्दी की गई लेकिन honorary captain और lieutenant के वेतनमान में वर्दी नहीं की गई second thing जिसके कारण resulted the pay scale of honorary captain and lieutenant trailed behind यानि जिसका नतीजा यह हुआ कि honorary captain और lieutenant का वेतनमान पिछड गया यानि इनका वेतनमान जो commission प्राप्त captain और lieutenant से पिछे रह गया आगे इन 7th CPC दा pay scale of commission, major and captain further increased but not for honorary captain and lieutenant यानि इनकी pay or pension में बड़ोतरी होती ही गई लेकिन उतना ध्यान honorary captain और lieutenant की pay or pension पर नहीं दिया गया साथवे central pay commission में commission major और captain के वेतनमान में ओर वर्दी हुई लेकिन honorary captain और lieutenant के लिए नहीं की गई और आखिरी बात इस बड़ी वी संगती ने माननी है जो honorary captain और lieutenant और lieutenant और commission प्राप्ट अधिकारियों के बीच जिसमें lieutenant captain और major सामिल है उनके बीच में pay or pension में बड़ा अंतर पैदा कर दिया अब मैं आपको दो table दिखाऊंगा एक दिखाऊंगा lieutenant यानि honorary lieutenant और जो regular second lieutenant और lieutenant होते थे उनके साथ में और दूसरी table आपको बताऊंगा comparison, honorary captain और regular majors की बीच में कि किस परकार चोते pay commission से पहले हैं honorary प्राप्ट captain और lieutenant की जो pay or pension ज़्यादा होती थी लेकिन छोते pay commission के बाद धीरे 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 honorary lieutenant और captain की pay or pension कम होती गई और जो regular commission प्राप्ट lieutenant captain और major की pay or pension बढ़ती गई और आज ये हालात हो चुके हैं कि जो honorary captain और lieutenant इनकी pay or pension कम मिल रही है और जो major captain और lieutenant जो commission और धीकारी हैं उनका अलग level भी बन चुका है यानि वो अब जो है ज़्यादा pay or pension प्राप्ट कर रहे हैं जबकि जिनको ज़्यादा मिलनी चाहिए honorary captain और lieutenant को उनको कम pay or pension मिल रही है सबसे पहले देखें चोते pay commission में एक honorary lieutenant की जो pay थी वो थी 3300 रुपे पर मन्त जबकि जो एक regular lieutenant था उसकी पर मन्त pay थी 2500 यानि ये 43.48% एक्स्ट्रा थी second lieutenant से और 33% एक्स्ट्रा थी एक lieutenant से बदला पांच वे pay commission में हुआ honorary lieutenant की जो pay कर दी गई 10500 रुपे और उस समय ये भी हुआ कि जो second lieutenant rank था उसको सेना से निकाल दिया और direct commission होते थे एज लेपनेट तो फिर भी 27.27% लेपनेट से ज़्यादा थी और लेपनेट की जो pay थी वो इस bracket में आ रहे थे 8250 तेन सु रुपे इंक्रिमेंट और maximum 10500 बड़ा बदला हुआ चटे पे commission में honorary lieutenant का जो bracket कर दिया वो किया 15600 से लेके 49100 जिसमें grade पे रखा गया 5400 और regular लेपनेट की भी same payment कर दी गई 15600 से 4900 और grade पे 5400 अब present समय में जो honorary लेपनेट है वो regular लेपनेट के बराबर ही salary और pension प्राप्त कर रहे हैं साथवे pay commission में इन दोनों को level 10 में कर दिया गया हालांकि इसमें regular commission जो लेपनेट है वो honorary लेपनेट से आगे नहीं निकले लेकिन चोते pay commission में जहां पे एक honorary लेपनेट की pay ज़्यादा होती थी वो आज regular लेपनेट के बराबर कर दी गई है हो सकता है आने वाले समय में honorary लेपनेट की जो pay और pension कम कर दी जाए और regular लेपनेट की जो pay और pension को और बड़ा दिया जाए तो ये तो थी एक honorary लेपनेट और regular लेपनेट की pay में comparison अब हम बात करेंगे honorary captain और regular major की pay में किस परकार changes हुए है उसके बारे में सबसे पहले हम देखेंगे तीसरे central pay commission में इसमें हमने तीन comparison यहाँ पर दिखाया हुए honorary captain, regular लेपनेट और regular major तीसरे pay commission में honorary captain की जो basic ती वो थी 1400 और उस समय क्योंकि regular लेपनेट नहीं second लेपनेट होते थे तो यहाँ पर comparison में नहीं दिखाया गया है और regular major इनकी जो pay होती थी वो होती थी 1350 रुपे जो की honorary captain की pay से 50 रुपे कम होती थी चोते pay commission में honorary captain की जो pay है वो कर दी गई 3400 रुपे पर मंत जो की 17% regular captain से जादा होती थी और major के बराबर यहाँ पर थोड़ा सा बदला हुआ कि honorary captain को regular major के बराबर ला दिया गया अब यहाँ पर regular left net की जो pay है वो 2800 रुपे रखी गए पांच वे पे कमिशन में फिर बदला हुआ 10,850 रुपे पर मंत honorary captain की pay जो की 13.02% extra from the regular captain जहाँ पहले 17% थी पांच वे पे कमिशन में और इनके बीच में pay difference को कम करके captain और honorary captain के बीच में 13.2% कर दिया गया और इस समय आप यहाँ पर देखेंगे की major ने यहाँ पर छलांग बारी और 11.600 से लेके 14.850 पर पहुँच गए यानि इस पांच वे पे कमिशन में honorary captain की जहाँ पहले basic ज़ादा होती थी तीसरे पे कमिशन में पांच में पे कमिशन में उलट फेर हो गया सिधा regular major की पे को ज़्यादा कर दिया गया और जो special cadre में रखे गए honorary captain की पे को कम कर दिया गया हालांकि जो regular lieutenant है उसकी पे को अभी भी honorary captain से कम रखा गया 9600 से 11400 के bracket में अब हम बात करेंगे छटे पे कमिशन गी इस दोरान honorary captain की जो पे है वो 15600 से लेके 4900 के bracket में रखा गया और यहाँ पे आप देखे ग्रेड पे रखा गया 6100 रुपया इसका comparison हम regular major के साथ में करेंगे तो bracket सेम है लेकिन ग्रेड पे major का कर दिया गया 6600 रुपया और यहाँ पे जो regular lieutenant है उन्होंने बड़ी चलांग मार के पहुँच गए सीधे honorary captain के साथ अपने आपको भी इनके साथ खड़ा कर लिया 15600 4900 और ग्रेड पे करवा लिया 6100 दीरे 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 ओन्रेर केप्टन की जो पे है regular commission प्राप्त अधिकारियों के जो equivalent है उनसे कम होती गई साथमें पे कमिशन में और भी अन्याय हो गया मेजर ने सीधे चलांग मार के पहुँच गए level 11 में और ओन्रेर केप्टन रहे गए level 10 B में यहाँ पे बड़ा differentiate create कर दिया गया जो की बराबर होना चीए था या फिर ओन्रेर केप्टन की pay और pension ज़्यादा होनी थी लेकिन यहाँ पे कम कर दी गई level 10 B में 61,300 से 1,20,900 और सेम रख दिया regular left net का लेकिन regular major का level कर दिया 11 और bracket कर दिया 69,400 से 1,36,900 यहीं पे जो irregularity in pay fixation कर दी गई अब जितने भी Indian Army के honorary captain और left net है उन्हों ने ये बीड़ा अपने हाथ में उठा लिया आए और वो रुक कर रहे हैं डाय लेगा जहां पे writ petition डालने की तयारी कर ली गई है और इस मुहिम में और भी यदि कोई honorary captain और left net जुड़ना चाते हैं जो अपनी pension का fixation, revision, fourth pay commission के बाद से दुबारा करवाना चाते हैं वो इस मुहिम का हिंसा बन सकते हैं उनकी मुख्य दो मांगें जो आप नीचे समझ लें सबसे पहले revise oblique re-fix pay oblique pension of honorary captain in the ratio on the higher side at par with regular oblique commission major जो की 11600 से 14850 का जो bracket रखा गया यहाँ पे आप देखेंगे जहाँ पे पांचवे pay commission में honorary captain की जो pay है कम कर दी गई थी इसी के लिए यहाँ पे मांग की जा रही है कि पांचवे pay commission में honorary captain को major की pay के बराबर किया जाए and enhance and revise as per 6th CPC, OROP and 7th CPC and release them all that dues pay and pension जब पांचवे pay commission में जो central pay commission में जो pay matrix निकला था उसके अंदर जब वापस से सुदार हो जाएगा refix हो जाएगी pay revise हो जाएगी तो automatically छटे और साथवे pay commission में हो जाएगी और इसके साथ OROP में भी हो जाएगी और अभी जो pension आने वाले हैं उनको भी revise होके pension मिलेगी हिंदी में समझे पांचवे central pay commission के अनुसार नियमत oblique commission मेजर जिनके की 11600 से 14850 रखी गई हुए इसके बराबर जो honorary captain के वेतन ओबलिक pension को संसोदित ओबलिक पुने निरदारित करना और चटवे central pay commission OROP और सात्वे central pay commission के अनुसार बढ़ाना और संसोदित करना और उन्हें जारी करना सभी बकाया जिसमें वेतन और pension सभी सामिल है दूसरी मांग रखी गई है honorary lieutenant के लिए enhance and revise the pension of the honorary lieutenant and maintain difference of 4% lower in basic pay from the basic pay of honorary captain जो भी यहाँ पे 10,850 जिसको की major के बराबर किया जाए 11,600 से लेके 14,850 के अनुसार और उसके बाद 6 और सात्वे pay commission और OROP में भी major के equivalent जो pay दी जाए उसी के according इनको pension दी जाए प्लस honorary captain की जो pension और pay बने उससे 4% कम करके honorary lieutenant की भी pay को revise, reflex किया जाए तो इस प्रकार एक बहुती बड़ी pay और pension, disparity और anomaly को Indian army के सभी honorary captain और lepnet मिलकर अपने न्याई के लिए न्याईले में ले जा रहे हैं और इसके उपर positive ही result आएगा तो मैं सभी honorary captain और lepnet को यहाँ पे सुब कामनाई देते हुए कि आप अपनी मांग को जाईज तरीके से न्याईले के सामने रखें आपको जरूर सपलता मिलेगी न्याईले में जरूर आपको इसके मामले को सुना जाएगा यह case आपका register होगा लिस्ट होगा और यह read petition के और फेसला आप सब के हक में आएगा क्योंकि finally मैं वही बात कहूंगा जो मैंने पहले कही थी कि एक जैसियो और जवान अपनी बात को सही जगे पर जब भी pay और pension, fixation, revision और central pay commission होता है तब नहीं रख सकता और वही गड़बड़ी आखिर में जाके एक anomaly बन दिये जबकि जितने भी अधिकारी होते हैं वो committee में सामिल होते हैं pay commission sale में अपनी बात रखते हैं अपनी मांगों को मनवाते हैं जैसा कि 2.57 की जगे 2.67 करवाया गया तो कोई बात नहीं यदि सीधे दर्वाजे से आपको entry ना मिले तो बेक डोर से आप entry जरूर ले और अपना हक प्राप्त करें किसी सुब कामनाओं के साथ इस वीडियो में इतना ही वीडियो आपको अच्छा लगाओ तो लाइक करिएगा और share करिएगा चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया या आप पहली बार विजिट कर रहें तो जरूर सब्सक्राइब कर लें क्योंकि आपके हितों से जुड़े मुद्धे यहाँ पर ऐसे ही आगे भी उठाए जाएंगे जै हिंट जै बारत वंदे मादर